त्रिविधं नरकस्य इदं द्वारं नाशनम् आत्मनः। कामः क्रोधः तथा लोभः तस्मात् एतत्त्रयं त्यजेत्। Bhagavad Gita 16.21 Srila Prabhupada की जय। काम, क्रोध और लोभ, कामः क्रोधः तथा लोभः। भगवान इन तीनों चीजों को त्यागने के लिए कह रहे हैं। क्यों? त्रिविधम नरकस्य इदम, ये तीनों प्रकार हैं, ये तीनों विधियां हैं, त्रिविधम, जिनसे हम नरक जाते हैं। ये नरक के द्वार हैं। त्रिविधम नरकस्य इदम द्वारम नाशनम आत्मनः, ये हमारे आत्मा का नाश करते हैं। ये तीन चीजें, काम, क्रोध और लोभ, ये ऐसे द्वार हैं जिनके द्वारा हमारे आत्मा का पतन होता है। और जब पतन होता है तो धीरे-धीरे हम बहुत सारे ऐसे व्यवहार करते हैं जो हमें नरक ले जाता है। इसीलिए इन ती-, तीनों गलत, जो हमारे गलत आचरण हैं, ये इनको नरक का द्वार कह रहे हैं भगवान। तो इसे हमें भगवान कह रहे हैं, इसे हमें त्यागना चाहिए, क्योंकि ये तीनों चीजें काम, क्रोध और लोभ। अब काम क्या है? भगवान की प्रसन्नता को छोड़कर और किसी भी व्यक्ति के लिए, किसी भी रिश्तेदार के लिए, देश के लिए, समाज के लिए कार्य करना काम कहलाता है। क्रोध, क्रोध अर्थात क्रोध, किसी भी सूरत में क्रोध करना। और लोभ, लोभ का अर्थ हुआ धन संपत्ति या कोई भी चीज जो हमारी नहीं है उसके लिए लोभ करना, सिंपल भाषा में। तो तात्पर्य ये हुआ कि यदि हम कोई भी कार्य भगवान के लिए नहीं करते हैं परंतु किसी और के लिए करते हैं, और उन कार्यों को करने में हमारे शरीर में, हमारे मन में ये काम, krodh aur lobh उत्पन्न होता है तो हमें नरक जाना पड़ेगा, क्योंकि ये तीनों चीज़ें नरक जाने के ही रास्ते हैं। ये है इस श्लोक का तात्पर्य। इसलिए भगवान कह रहे हैं ये तीनों चीज़ों से बचना है। तो यदि हमारे में ये तीनों चीज़ें हैं तो हम क्या करें? तो हम इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल भगवान की सेवा के लिए करेंगे। लोभ आ, कैसे हम ज़्यादा सेवा कर सकें? krodh, यदि कोई भगवान के खिलाफ कुछ बोलता है या भगवान के भक्तों के खिलाफ कुछ बोलता है तो वहाँ हम krodh कर सकते हैं, दूसरे जगह नहीं करना है। यदि है krodh तो जानबूझकर krodh उत्पन्न नहीं करना है। और काम, उसको भी हमें कृष्ण की ओर मोड़ देना है। कृष्ण के लिए ही हमें आ, कामना करनी है, इच्छा करनी है, तो वो प्रेम हो जाएगा धीरे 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 धीरे। तो हमारे हर कार्य को, हर प्रकार के विचार को आ, सिर्फ और सिर्फ कृष्ण की सेवा के लिए अगर हम प्रयोग करेंगे तो हमारे जो गंदे विचार हैं वो धीरे धीरे अच्छे हो जाएंगे। तो ज़बरदस्ती नहीं छोड़ सकते हैं, सिर्फ कृष्ण की सेवा की तरफ हमें इन विचारों को मोड़ देना है। हरि बोल।